मुसकार कच्चा चिठा देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साच शुवानी पांडे नंबर वन चानल के नंबर वन चो कच्चा चिठा में आज बाद पुतिन के बहुत बड़े दावे की जो अगर सच साबित हुआ तो बाइडन की बहुत भारी बेज़ती हो जाएगी रूस का दावा है कि उसने नेटों के सबसे खतरनाक चैन को तबाह कर दिया है यकीन नहीं आता तो ये विडियो देखिए जो रूस की रक्षा मंत्री ने खुद जारी किया है पहले कैमरे से रिकॉर्ड हुआ हमला मिसाइल जाती है और बहुत ही खास टैंक को ऐसे उड़ा देती है दूसरे कैमरे से रिकॉर्ड हुआ हमला मिसाइल बढ़ती जाती है और टैंक को चारो खाने चित कर देती है टैंक का ऐसा अंद देखकर जिलिंज की बहुत परिशान है एंटिटैंक मिसाइल से हुए हमलिन पुदिंग के गैम्प में जोश भर दिया है और इसका नेचु कैम्प पर बहुत बुरा असर पड़ा है युक्रेन युद्ध में पुतिं के एक बड़े हमले ने एक साथ तीन बड़ी ताकतों को बेज़ज़त कर दिया है उनको मू दिखाने लायक नहीं छोड़ा उनकी हैसियत उनका रुत्बा उनकी अकड़ सब एक हमले में खत्म कर दिया पुतिं ने जलिंस्की को शर्मिंदा किया है जलिंस्की बहुत परेशान है पुतिं ने बाइडन की बहुत बुरी तरह बिज़ज़ती कर दी है बाइडन को अपने से ज्यादा अमेरिका की किरकरी सता रही है और नेटों को तो पुतिं का जटका बहुत खतरनाक है ये पूरा गुट अब पुतिं के सामने घुटनों पर आ गया है पुतिन की पौज ने ऐसा कहर मचाया है कि पूलिन को उसकी हैसियत दिखा दी पुतिन ने जर्मनी को बता दिया है कि उसका जमाना खत्म हो गया है पुतिन ने पूरे यॉरप मुआइना दिखा दिया है पोतिन ने जलिन्सकी को बता दिया है कि वो कुछ भी करने उनकी हार ते है यक्रेम के युद्ध से इस वक्त की सबसे हीरान करने वाली रिपोर्ट ये है कि पोतिन ने जलिन्सकी के सबसे खतरनाओ टैंक लिपर्ड को तबाख कर दिया है रूस का दावा है कि डॉनिस्ट में युद के दौरान उसने आठ लेपट टैंक को तबाख कर दिया है जंग में अब तक यूरपी देशों से युकरेन को 18 लेपट टैंक मिले थी उसमें से करीब करीब आधे टैंक को पुतिन ने एक जटके में खत्म कर दिया है यानि पुतिन ने नेटो की 50% इज़्जत मिट्टी में मिला दी है और इसी के साथ बाइडन के हथियार पैकेज को 100 प्रतेशत लॉलिपॉप साबित कर दिया है ब्रिटन के लिपर्ड और जर्मनी के चैलेंजर टैंक मिलने के बाद से जेलिंस्की के होसले बुलंद है जेलिंस्की ने अब तक का सबसे बड़ा युद्ध टैंक चेड़ दिया और दावा किया कि रूस के करीब 3850 टैंक को बर्बाद कर दिया लेकिन इसकी पॉल उनके दोस्त ने बाइडन की देश की एक अजिंसी ने खोल दिया और बताया कि असल में जेलिंस्की जितने टैंक मारने का दावा कर रहे हैं उसके करीब आधे टैंक ही रूस के इस जग में बरबाद हुए रिपोर्ट में बताया गया है कि रूस के सिर्फ 2000 टैंक ही दबाह हुए जंग से पहले रूस के पास करीब 12,000 टैंक मान लिया जाए कि उसमें से 2,000 टैंक बरबाद भी हो गए तब भी पुतिन की वाज के पास 10,000 टैंक बचे हैं और किसी भी देश के पास टैंक की ये बहुत बड़ी तादाद है मतलब ये कि रूस एक बड़ी टैंक पावर अब भी है और उसके आगे जेलिंसकी को खेरात में मिले टैंक कहीं नहीं टिक दे अब लेपर्ड टैंक पुतिन का शिकार कैसे बने कैसे पुतिन की रन नीती के आगे उनकी बगतर मौम की तरहब बगल गई कैसे पुतिन के एंटी टैंक वाले गेम में जेलिंसकी पुरी तरह भज गए सवाल बहुत ज्यादा हैं लेकिन उससे बड़ी जेलिंसकी की डिमांड है जेलिंसकी अब चाहते हैं कि रूस से लड़ने के लिए नेटो उन्हें तीन सो टैंक की डिलिवरी जल्द से जल्द करें और वो भी ऐसा टैंक जो रूस से मुकाबला कर सकें ना की आउटडेटेड टैंक जिसकी आज की युद्ध में कोई कीमत नहीं युद्ध के लिहाज से देखें तो वो कबार से ज़्यादा कुछ नहीं बकमूत के आसपास डानिस में इस वाक भीशन लड़ाई चल रही है दोनों देशों के अपने अपने दावे युकरेन ने वीडियो जारी कर ये दिखाया कि कैसे उनके सैनिक रूस की बिटैलियन को ड्रून से अटाक कर रही है कैसे युकरेन के बलट वार से रूस की सैना में देश्चत है तो रूस ने जवाब में ये बताया कि उसके हमले में युक्रेन को बहुत बड़ा नुक्सान पहुचा है। इसमें फ्रांस के त्री एमेक्स टैन वील्ड टैंक है। यानि फ्रांस की इज़त पर भी पुतेन ने पानी भीर दिया। साथ ही एक सो नौ बखतर बंद गाड़ियां शामिल हैं जिसमें ज्यादा तर युक्रेन को नेटो से ही मिली थी। तेचेने त्रेह सुतक उक्राइंसकी रिजिम प्रिप्रिनिल दावन अबेशने नस्तुपलेने ना राजने उचासके फ्रॉंटर। सोस्रेटोचिव व एतिक चैलेख बल्शो कलिचेटो टेखनी की इजिवोई सीव अब ये भी जान लीजिए कि जिस लेपर्ड के भूते जेलिंसकी रूस पर फतह का खुआप देख रहे थे उनकी सेना जीप के लिए हुंकार भर रही थी असल में वो 37 साल पुराने टैंक मतलब ये कि नेटो ने जेलिंसकी को लेपर्ड टैंक का अपडेटेड वर्शिन नहीं बलकि कोल्ड वॉर के दौर का टैंक थमा दिया था जो आज की युद के लिए तो बिलकुल भी तयार नहीं था और एंटी टैंक मिजाइल के हमले जेल पाने के लिए तो ये कभी बना भी नहीं था दरसल नेटो से युकरेन को लेपर्ड 2A4 टैंक मिला था जिसका रूस के T-72 और T-90 जैसे खतरनाक टैंकों के सामने टिक पाना मुश्किल ही नहीं ना मुम्किन माना जाता है इस टैंक युद में पतिन के हाथ अगर बड़ी कामिया भी लगी तो इसमें बहुत एहम रोल रूस के टाप कमांडर वलेरी गेरासिमोफ का है पतिन ने युद के बीच में ही वलेरी गेरासिमोफ को चीफ अफ जर्नल स्टाफ बनाया है विलेरी गेरासिमोफ आर्म्ड कोर आफिसर और टैंक यूत के बहुत बड़े और खतरनाक खेलाडी माने जाते हैं जनरल विलेरी गेरासिमोफ के आने के बाद अब रूस का फोकस टैंक वार पर है और साथ ही अटैक हेलिकॉाफ्टर के साथ फाइटर प्लेइन की वो जुगलबंदी जिसके साहारे टैंक रेजिमेंट यूकरेन की जमीन को चीरते हुए आगे बढ़ रही है अब जिलिंज की कुछ भी दावे करें कुछ भी प्रॉपगेंडा फिलाए लेकिन हकीकत यही है कि जिन नेटो देशों के हथियारों पर उन्हें इतना अगोमान था पुतिन उन्हें चुन-चुन कर निशाना बना रहे हैं साथ पुतिन बाइडन को भी आईना दिखा रहे हैं कि वो भले ही लाखो करोडों रुपए का पैकेज युकरेंड को भीजे भले ही कितने ही एडवांस हथियार युकरेंड के सैनिकों को मुहया कराएं असल में वो पुतिन की सैना के आगे टिक नहीं पाएंगे लेकिन जस तरह से पुतिन की सैना नेटो से मिले टैंकों को बरबाद कर रही है उससे ये बात को साफ है कि असल में नेटो ने युकरेंड को हथियार देने के नाम पर सिर्फ खाना पूर्ती ही की है इसकी तां ती, परहिशा की प्रिजिदेन की गजा गाहिंसे बहएंचे थे. फरहिशां जुहा ने जुगा सदता है. वहां की डाशपस की लिवाता की तेंक्च़ defended ही अएग। जहाँ जर्मनीज पुटनकी युक्रवान के जहाँ बहात गुरा हुगा। उ प्रावीम उकॉलनस्टिम उ प्रावीम कूटम तो गोरी अपनी बात को पक्ता करने के लिए क्रोईशिया के प्रेजिदेंट ने कुछ आंकड़े भी दुनिया के सामने रखी नेटो के सदस से देश क्रोईशिया के मताबि अमेरिका के अपरम्स टैंग सीरिया और एराक के युद में बुरी तरह जले है एराक में अमेरिका के तीन सो आपरम्स टैंक साई तो इनमें से सो आपरम्स हमले के दौरान जल गए क्रोईशिया के राश्टपती ने तो ये भी दावा किया कि ये टैंक कोई ब्रमहास्तर नहीं है सही हालात और सही दिशा से वार करने पर इन टैंकों को दबाख करना बेहदासान है युकरेन के युद ने दुनिया के लिए बहुत बुरे हालात पैदा कर दिये है अमेरिका और रूस के बीच ऐसा टकराव शीत युद के बाद पहली बार देखा गया है रूस के हमले ऐसे हैं कि युद युकरेन के आगे नेटो के सीमा में कब दाखिल हो जाएगा कोई नहीं जानता वहीं बाइडन ने फिनलेंड को नेटो में शामिल करके वर्ल्ड वार की चिंगारी में पेट्रोल डालने का काम किया है ये बात रूस की तरफ से बार बार कही जा रही है पुतिन इस वक्त बहुत ज़्यादा आक्रमत है जबकि बाइडन बहुत ज़्यादा कन्व्यूजड है और युकरेन पर उनकी नीती पुतिन को और ज़्यादा गुसा दिला रही है और जिस तरह से पुतिन एक कि बाद एक युक्रेन के हत्यारों को निशाना बना रहे हैं, उससे ये तो साफ है कि जिलिंज की जुबानी जंग में भले ही पुतिन को पीछे छोड़ दे, लेकिन जमीन पर उनके लिए रूस को हरा पाना बहुत ही मुश्किल है। झाल से जमीन एक पाना बना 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 है।